Hello guys, welcome to Moto Mantra, Mantra for your moto. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bajaj chetak के बारे में। ये पहले वाला Bajaj chetak नहीं होने वाला है, ये हाल ही के अंदर लॉन्च हुआ है चौदह जनवरी दो हज़ार बीस को। तो इसके अंदर आपको नए अवतार के अंदर ये Bajaj chetak देखने को मिलने वाला है और जो इस बार अवतार है वो इलेक्ट्रिक अवतार के अंदर इसको लॉन्च किया गया है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम इसी Bajaj chetak scooter के बारे में बात करते हैं। तो आज के इस वीडियो को बिना समय गवाए शुरू करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब पहले Bajaj chetak आया करता था तो वो देश का सबसे ज़्यादा बिकने वाला स्कूटर था और, और इसी वजह से लोगों का उससे बहुत ज़्यादा विश्वास जुड़ा हुआ था। आज तक मेरे पापा चला रहे हैं और इसी कारण से उसके साथ में विश्वास और उसके साथ में प्यार दोनों अभी तक बना हुआ है। और इसी प्यार को बरकरार रखने के लिए Bajaj ने अपना ये नया स्कूटर लॉन्च किया है, लेकिन इस बार पेट्रोल वेरिएंट के अंदर लॉन्च नहीं किया है, इस बार इलेक्ट्रिक वेरिएंट के अंदर लॉन्च किया गया है। इसके अंदर आपको चार किलो वाट की इलेक्ट्रिक मोटर देखने को मिल जाती है जो कि सिक्सटी न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करती है। इसके अंदर आपको बैटरी से चलने वाली ये मोटर देखने को मिल ही रही है और इसी कारण से इसके अंदर आपको I P six seven की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है जो कि पाँच घंटे के अंदर चार्ज हो सकती है यदि आप पाँच वोल्ट पंद्रह एम्पेयर के आउटपुट से आप इसको चार्ज करते हैं। और ये पच्चीस परसेंट तक चार्ज हो सकती है सिर्फ एक घंटे के अंदर। यदि हम Bajaj chetak की बात करें तो ये छः कलर के अंदर देखने को मिलता है और इसके अंदर आपको डिस्क ब्रेक, ट्यूबलेस टायर और डिजिटल कंसोल के साथ में सब कुछ देखने को मिलेगा। यानी आपको इसके अंदर स्पीडोमीटर, ओडोमीटर सारा का सारा आपको पूरी तरीके से डिजिटल कंसोल के साथ में देखने को मिलने वाला है। इसके अंदर एक खास जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव करने वाली चीज़ है वो ये है कि इसके अंदर आपको रिवर्स गियर भी देखने को मिलेगा। तो यदि आपको पीछे की तरफ पार्किंग करनी है स्कूटर को तो पार्किंग करने में बहुत ज़्यादा आसानी होने वाली है इस रिवर्स गियर की मदद से। बा, बाकी ये आपको दो वेरिएंट के अंदर मिलने वाला है। जो पहला वेरिएंट है वो अर्बन है और जो दूसरा है वो प्रीमियम है। यदि हम अर्बन की बात करें तो उसके अंदर आपको पचासी किलोमीटर की रेंज देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर आपको जो फ्रंट ब्रेक्स हैं वो ड्रम टाइप के देखने को मिलने वाले हैं। इसकी जो कीमत है वो एक लाख के आसपास आने वाली है। ये एक्स शोरूम प्राइस होने वाली है। जो दूसरा प्रीमियम है उसकी जो रेंज है वो पचानवे किलोमीटर की रेंज है और आपको जो फ्रंट ब्रेक्स हैं वो डिस्क टाइप के देखने को मिलने वाले हैं। अब यदि हम बात करें Bajaj ऑटो इंडिया की तो उसने कहा है कि वो अपने जो अपने सबसे ऑथराइज जो टेक्नीशियन है उनकी मदद से आपके घर में एक होम चार्जर भी फिट करने वाला है, जिसकी मदद से आप इस स्कूटर को चार्ज भी कर सकते हैं। बाकी यदि हम इसकी बॉडी की बात करें तो ये काफ़ी अच्छी दिखने वाली है। यदि आप इसको चारों तरफ से देखेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको एल ई डी हेडलैम्प्स की देखने को मिल जाती है, साथ में रियर के अंदर भी आपको एल ई डी हेडलैम्प्स देखने को मिल जाती हैं और इसके अंदर आपको क्रोम बेजल्स देखने को मिलेगी जो कि आपके प्रीमियम वर्जन के अंदर देखने को मिल सकता है। बाकी यदि आप इसकी बॉडी को देखोगे तो पूरी तरीके से मेटल की बनी हुई है और, और इसके अंदर आपको जो स्विचेस हैं वो इलेक्ट्रॉनिक स्विचेस देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही में ये कीलेस ऑपरेशन के साथ में आता है। और इसके अंदर खास बात यह है कि इसको अच्छे से सुरक्षा देने के लिए इसके अंदर ऐप भी दी गई है, जिसकी मदद से आप कनेक्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल को, जिसके अंदर आपके इसके चार्जर और सब के बारे में बताएगा। यहाँ तक कि उसके लोकेशन के बारे में भी आपको बता सकता है कि बाई चांस ये चोरी हो गया तो ये कहाँ पर खड़ा है। तो ये सब कुछ Bajaj chetak के अंदर अभी के समय डाला गया है और इसकी जो प्राइस है वो इलेक्ट्रिक वेरिएंट के हिसाब से बहुत सही होने वाली है। तो ये लोगों के विश्वास पे खड़ा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा वो तो आने वाले समय में हमें पता लग ही जाएगा। बाकी ये जो सारे स्पेसिफिकेशन देख के पढ़ने पे तो पता लग रहा है, तो उससे ये काफ़ी इंप्रेसिव स्कूटर देखने को मिल रहा है, डिज़ाइन वाइज, लुक वाइज, और जो इसके साथ में सारे के सारे फीचर्स दिए हैं वो भी काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं जो इसको काफ़ी इंप्रेसिव लुक भी देते हैं और इंप्रेसिव थॉट्स भी देते हैं इसके बारे में। तो इसकी वजह से ये काफ़ी अच्छा स्कूटर साबित हो सकता है। बाकी आज से पहले Bajaj chetak जैसा कोई भी स्कूटर नहीं बिका है, स्कूटी जरूर बिकी है होंडा एक्टिवा, लेकिन फिर भी Bajaj chetak का जो मुकाबला है वो अभी तक कोई भी नहीं कर पाया है और इसी वजह से Bajaj chetak ने इसको वापस लॉन्च भी किया है। तो देखते हैं आने वाले टाइम पर ये कैसा परफॉर्म करता है। तो आपकी क्या राय है इस Bajaj chetak scooter के बारे में, कमेंट करके जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना साथ में, और वो जो बेल आइकन आता है ना उसको भी दबा देना। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I am Sukhil with Suresh, peace out.